तो आज इस वीडियो में बात करने जराओ किस तरह गुगल ले सकते हैं अपने वेबसाइट के अंदर जैसे कि गुगल अपडेट के बाद आपको मालूम है डायरिकली आप गुगल लिए अप्लाइ नहीं कर सकते हैं आप गुगल खुद ही डिसाइड करेगा कि किसे एक वेबसाइट लिंक है software77.in और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर देखें गुगल लिउस का approval मिला हुआ है तो मैं आपको बता दू यह ज्यादा दिन नहीं हुआ केवल दो से तीन दिन हुआ है मैं इस पर क्लिक करता हूं और देखें यहाँ पर 27 impression है जैसे यहाँ पर नीचे scroll करता हूं तो देखें कौन से कौन से page में यह मुझे impression मिला है यहाँ पर 100 हो रहा है तो फैन यह मैंने proof दिखा दिया किस तरह मैंने 2-3 दिन के अंदर Google News के approval ले लिया तो चलिए देखते हैं कैसे आप भी Google News के approval ले सकते हैं तो इसके लिए simply आपको search करना है Google Publisher Center और यहाँ पर top में ही आपको option देखने को मिल जाएगा Google Publisher Center इसे open कर लेना है open होने के बाद साहिद आपको इस तरह का interface देखने को ना मिले मैं already add करके रखा हूं तो मुझे इस तरह का interface देखने को मिल रहा है अगर आपने add किया तो आपको same interface देखने को मिलेगा अगर publication name को यहाँ पर type कर देना है और location को यहाँ पर choice कर लेना है उसके बाद simply add कर लेना है add करने के बाद आपको इस तरह का same interface देखने को मिल जाएगा लेकिन अब आपको main काम करना है तो इसके लिए simply आपको नीचे option मिल जाजा है manage your publication इस पर click करना है और यहाँ पर देखिए Hour quindi क्लिक करना है और यहाँ पर आपने research console से verify कर लेना है आपको यहाँ पर simply paste करके verify कलिक कर देना है और आपको और आपको और option मिल जाता है तो simply आपको search करना होगा Google News तो देखें यहां पर Google News open हो चुका है तो आप मुझे यहां पर एक code type करना होगा तो आप ध्यान से type करिए तो simply यहां पर type करना होगा site double.us के बाद आपको अपने domain name को यहां पर type करना है और simply enter करना है तो यहां पर देखिए मेरे वेब साइट के जितने भी URL इंडेक्स हैं यहां पर मुझे सो हो रहा है यहां पर सो होने का मतलब है मुझे गूगल नीज अप्रूबल मिल जाएगा अगर आपको यहां पर सो नहीं हो रहा है तो आपको वेब स्टोरी डालना है वहां से भ अगली वीडियो में तब तक के लिए अगली वीडियो में तब तक के लिए